इस बरसात के मौसम में अगर आप लोग इस बढ़िया लिक्विड चीज़ को अपने nimbu ke paudhe पे डालते हो तो आपके पौधे में बहुत सारे फ्रूट्स और फ्लावर्स बहुत ही इजीली आप लोग ले सकते हो। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ एक नया वीडियो के साथ। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा कि बरसात के अंदर भी अगर आप लोग इस तरीके से बढ़िया फ्रूट्स अपने nimbu ke paudhe के अंदर पाना चाहते हो तो क्या देना पड़ेगा पौधे के अंदर
और कैसे आप लोग इस पौधे का केयर करोगे वो भी सारा डिटेल में बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। आप लोगों को last Tak ज़रूर ये वीडियो देखना है दोस्तों। जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि मेरे nimbu ke paudhe में कितना बढ़िया तरीके से फल लग रहे हैं, कितना बढ़िया तरीके से जो है फूल आया हुआ है। लेकिन मैं इसका केयर कैसे करता हूँ और कौन सा जैविक खाद अपने पौधे पे डालता हूँ, यही है सवाल। तो दोस्तों, पहली बात यह है, nimbu का पौधा एक बहुत ही सेंसिटिव पौधा होता है और इस पौधे को आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से केयर करना पड़ता है। मंथ टू मंथ इसका केयर जो है चेंज होता रहता है। लेकिन बहुत ही सिंपल ट्रिक मैं आप लोगों को बता दूंगा, जो अगर आप लोग फॉलो करोगे तो आपके भी पौधे पे इस तरीके से फूल और फल ज़रूर खिलेंगे। nimbu ke paudhe में आप लोग अक्सर देखे होंगे कि इनमें फूल आते हैं, छोटे-छोटे फल भी लगते हैं, लेकिन वो फल जो है पौधे से गिर जाते हैं। तो इसका कारण ये है कि ये तो बरसात का मौसम है और बरसात के मौसम में आपका मिट्टी ऑलरेडी गीला होता है, लेकिन फिर भी अगर आप लोग उसमें वाटरिंग करते हो, मतलब ज़्यादा वाटर देने से क्या होता है कि मिट्टी में पानी जम जाता है और पानी जब जम जाता है तो जो भी फ्रूट्स या फिर फ्लावर्स पौधे पे लगा हुआ है वो पौधे से ऑटोमेटिकली गिर जाता है। तो आपको एक चीज़ का ख्याल रखना होगा कि जब बारिश हो चुका है दो दिन तीन दिन लगातार, फिर धूप निकला हो दो दिन तक, तो भी आप लोगों को पौधे में पानी नहीं देना है बिल्कुल भी। बरसात के मौसम में पौधे को हमेशा छत पे ऐसी जगह रखो जहाँ पे खुला धूप आता हो। धूप अगर पौधे पे नहीं लगेगा तो कभी भी आपका पौधे पे जो भी फूल आया है वो फ्रूट्स में कन्वर्ट नहीं हो पाएंगे और फल ज़्यादातर लगते ही जो है पौधे से गिरना शुरू हो जाएंगे। तो हमेशा पौधे को ऐसी जगह पे रखो जहाँ पे तेज़ धूप लगता हो पौधे पे। अगला टिप ये है कि कोई अच्छा सा एक फंगिसाइड हो गया या फिर अच्छा सा एक इंसेक्टिसाइड, इन दोनों को आप लोगों को जो है खाद की दुकान से खरीदना है, फंगिसाइड एंड इंसेक्टिसाइड। क्योंकि बरसात के मौसम में क्या होता है कि nimbu पे बहुत ज़्यादा इंसेक्ट्स का अटैक बढ़ जाता है, तो आप लोगों को इन दोनों को खरीदना है और सात दिन के गैप में फंगिसाइड एंड फिर सात दिन के गैप में जो है इंसेक्टिसाइड अपने पौधे पे देना है, ताकि आपका पौधा जो भी अलग से इंसेक्ट्स का अटैक होता है या फिर फंगिस का अटैक होता है, उससे आपका पौधा बच जाएगा। और इससे भी आपका पौधे पे जो भी फ्रूट्स लगेंगे और फ्लावर्स लगेंगे वो पहले से ज़रूर से ज़रूर ज़्यादा लगेंगे। अभी मैं आप लोगों को बिल्कुल होममेड एक ऐसा खाद के बारे में बताऊंगा जिसको अगर आप लोग अपने पौधे पे इस्तेमाल करते हो तो आपके पौधे पे जो भी फ्रूट्स लगते हैं वो कभी भी नहीं गिरेंगे और पौधे पे फ्रूट्स और फ्लावर्स का आना भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो कैसे इसको अपने पौधे पे इस्तेमाल करना है और कैसे बनाना है वो आगे आप लोग देखिए। तो ये जो चीज़ आप लोग देख रहे हो ये है चाय की पत्ती। चाय की पत्ती तो हमारे सभी के घर में होता है, लेकिन ये चाय की पत्ती एक ऐसा खाद है जो आपके पौधे पे बिल्कुल मैजिक की तरह काम करेगा। चाय पत्ती का जो पानी होता है वो अगर आप लोग अपने पौधे पे यूज़ करोगे तो पौधे का ये जो सारा प्रॉब्लम होता है, जैसे कि आपका पौधे से फूल गिर जाना या फिर ठीक से फ्रूट्स ना लगना, ये सारा प्रॉब्लम ठीक हो जाता है। तो कैसे बनाएंगे हम लोग? हम लोग दो से तीन चम्मच चाय के पत्ती लेंगे और उसको हम लोग एक गिलास पानी में या फिर हाफ बोतल 500 ml पानी में अच्छी तरीके से मिक्स करके ओवरनाइट छोड़ देंगे। ओवरनाइट इस चाय की पत्ती को पानी में डालने के बाद आप लोग देख सकते हो पानी का कलर पूरी तरीके से चेंज हो चुका है और यही है वो liquid fertilizer. इसको ही हम लोग क्या करेंगे, डायरेक्ट अपने पौधे के मिट्टी में इस तरीके से छिड़काव कर देंगे। इस जादुई जैविक खाद को आप लोग 10 से 15 दिन के गैप में अपने पौधे पे इस्तेमाल कर सकते हो। सबसे बढ़िया चीज़ ये है क्योंकि ये एक ऑर्गेनिक खाद है, इसीलिए आपके पौधे पे कोई भी साइड इफेक्ट आप लोग नहीं देख पाओगे। पौधे का ग्रोथ बहुत बढ़िया होगा, पौधे पे बहुत ज़्यादा फूल और फल ज़रूर से ज़रूर लगेंगे। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो इतना ही है, मिलते हैं किसी और एक प्लांट रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, जय हिंद एंड वंदे मातरम।